नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel exam Guru में। दोस्तों, हमारी जो बहुत ही महत्वपूर्ण सीरीज चल रही है रेलवे परीक्षा 2024 के लिए, हम जो जीके, जीएस और करंट अफेयर्स के जो 5000 क्वेश्चंस कंप्लीट कर रहे हैं, उसके अंतर्गत आज मैं आपके लिए 21वें नंबर का वीडियो लेकर आया हूं। इसके पहले मैंने इस सीरीज़ के 20 वीडियो कंप्लीट करा दिए, अगर आपने नहीं देखे तो देख लीजिएगा। मैंने प्लेलिस्ट बना दूंगा जिसका लिंक ऊपर आई के बटन पर जोड़ दूंगा, साथ साथ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी प्लेलिस्ट का लिंक रख दूंगा। जो नए बच्चे जुड़े मैं उनको एक मिनट में बता देता हूँ कि ये 5000 क्वेश्चंस हम कहाँ से लिए हैं हमने और क्यों ये ज़रूरी है और हम इस क्वेश्चंस को किस प्रकार कंप्लीट करेंगे और क्या-क्या रूल्स रहने वाले हैं। तो आपको पता होगा दोस्तों, सबसे पहले तो आपको बता देता हूँ कि इनमें से एएलपी एग्जाम का notification तो जारी हो चुका है, 6000 पदों पर लगभग लगभग भर्ती होने वाली है, साथ साथ कुछ पद बढ़ने भी वाले हैं। अब notification आपका ntpc ग्रुप d का बहुत जल्दी आने वाला है और जूनियर इंजीनियर और RPF का भी notification आने वाला है। तो उन्हीं एग्जाम्स की तैयारी के लिए हम 5000 क्वेश्चंस अभी से शुरू कर दिए हमने पढ़ना। तो ये 5000 क्वेश्चंस हम आपको टोटल 100 वीडियो में कंप्लीट कराने वाले हैं और डेली आपको 50 क्वेश्चंस देते हैं। इस प्रकार आपके 5000 क्वेश्चंस कंप्लीट हो जाएंगे जीके, जीएस और करंट अफेयर्स के। दोस्तों, ये क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण है और जिस तरह के क्वेश्चन रेलवे द्वारा पूछे जाते हैं ये वही प्रश्न है। एक और चीज़ बता दूं कि इस वीडियो सीरीज़ का कुछ रूल्स हैं। आपको हर वीडियो में आपको 50 क्वेश्चंस मिलेंगे और हर क्वेश्चन के लिए आपको 10 सेकंड का वक्त मिलेगा। 10 सेकंड में आपको कमेंट बॉक्स में उस क्वेश्चन का आंसर देना है और कोशिश कीजिएगा कि आप हर क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में दें। साथ साथ वीडियो के आखिरी में जरूर बताएं कि आपको 50 में से कितने क्वेश्चंस के मार्क्स पता थे। एक और चीज़ बता दूं कि हम हर वीडियो में पिछले वीडियो से कुछ क्वेश्चन रिपीट करेंगे, जिससे कि क्या होगा, आपका साथ साथ रिवीजन भी होता रहेगा और आपके मार्क्स भी इंक्रीज होते रहेंगे, जिससे कि आपका मोटिवेशन और कॉन्फिडेंस बढ़ेगा। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सीरीज़ है रेलवे परीक्षा 2024, जितनी भी एग्जाम्स आनी हो उनके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण सीरीज़ है, इसलिए आप इसको जरूर फॉलो कीजिए। तो चलिए, जो हम हमारे जो 100 वीडियो आने वाले हैं उसमें से आज का हमारा 21वें नंबर का वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ अगर आपको हमारी ये सीरीज़ पसंद आई है तो आप वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दें और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को व्हाट्सएप पर शेयर ज़रूर कर दें। व्हाट्सएप, फेसबुक सब जगह शेयर ज़रूर कर दें। साथ साथ वीडियो के आखिरी में आपको ज़रूर बताना है कि आपके नंबर कितने आए हैं और आप किस एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, चाहे आप ntpc की तैयारी कर रहे हो, ग्रुप d की तैयारी कर रहे हो, RPF की तैयारी कर रहे हो, या फिर अगर आप जूनियर इंजीनियर की तैयारी कर रहे हैं या फिर एएलपी, जिस भी एग्ज़ाम की आप तैयारी कर रहे हैं कमेंट बॉक्स में आखिरी में जरूर बताएं और प्लीज़ वीडियो को शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। निम्नलिखित में से किस मौर्य राजा ने दक्कन की विजय प्राप्त की थी? किस मौर्य राजा ने की थी दक्कन की विजय? इसका राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन बी चंद्रगुप्त। किस मौर्य राजा ने की थी दक्कन की विजय? चंद्रगुप्त मौर्य ने।
विश्व में पेट्रोलियम का सबसे बड़ा आयातक इनमें से कौन सा देश है? पेट्रोलियम का सबसे बड़ा आयातक। इसका राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन डी, संयुक्त राज्य अमेरिका, जो कि सबसे बड़ा आयातक मंगवाने वाला देश है पेट्रोल। सिक्किम भारत का बाईसवां राज्य कब बना था? तो किस संविधान संशोधन के द्वारा बनाया गया था सिक्किम को भारत का बाईसवां राज्य? इसका सही उत्तर होगा दोस्तों ऑप्शन डी, छत्तीसवें संशोधन के द्वारा बनाया गया था सिक्किम को बाईसवां राज्य। परैया का अर्थ क्या है? बतलाएंगे परैया का अर्थ क्या है। इसका सही उत्तर दोस्तों ऑप्शन ए अछूत। अछूतों को कहा जाता है परैया। किसको कहा जाता है? अछूतों को। भारत के किस भौतिक प्रदेश में उष्णकटिबंधीय से लेकर अल्पाइन प्रकार की वनस्पति मिलती है? इसका राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन सी, उत्तर का हिमालय पर्वतीय प्रदेश। कहाँ पे मिलती है? उत्तर का हिमालय पर्वतीय प्रदेश। किसी अक्रिय गैस के परमाणु की बाह्य कक्षा क्या होता है उसमें बाह्य कक्षा में? तो देखिए जो बाहर बाहर की कक्षा होती है किसी भी अक्रिय गैस के परमाणु की, वो पूर्ण होती है हमेशा। Option number C is right answer. निम्नलिखित में से कौन सा एंजाइम ग्लूकोज को एथेनॉल में परिवर्तित करने को प्रेरित करता है? इसका राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन ए जाइमेज। जाइमेज ग्लूकोज को एथेनॉल में परिवर्तित करता है। कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं, इसका निर्णय कौन करता है? तो कौन डिसाइड करता है कि कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं? इसका सही उत्तर दोस्तों ऑप्शन बी, लोकसभा अध्यक्ष डिसाइड करता है कि कोई विधेयक कानून धन विधेयक है या नहीं, लोकसभा अध्यक्ष। भारत का सबसे महत्वपूर्ण लघु उद्योग कौन सा है? बतलाएंगे कौन सा है सबसे महत्वपूर्ण लघु उद्योग? इसका सही उत्तर होगा दोस्तों ऑप्शन बी हथकरघा उद्योग, जो कि भारत का सबसे महत्वपूर्ण लघु उद्योग है। दुलहस्ती पावर स्टेशन निम्नलिखित में से किस एक नदी पर आधारित है? बतलाएंगे दोस्तों किस नदी पर आधारित है? इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन बी चिनाब नदी पर स्थित है दुलहस्ती पावर स्टेशन। पालघाट दर्रा निम्नलिखित में से किन दो राज्यों को जोड़ता है? बताएंगे दोस्तों पालघाट दर्रा किसको जोड़ता है?
इसका सही उत्तर दोस्तों ऑप्शन ए, केरल और तमिलनाडु को जोड़ता है पालघाट दर्रा। वर्ष 1771 में दिल्ली की गद्दी पर शाह आलम को पुनर्स्थापित करने वाला मराठी सरदार कौन था? राइट आंसर दोस्तों महदाजी सिंधिया। कौन थे? महदाजी सिंधिया। मानव शरीर में लाल रक्त कण का निर्माण कहाँ पर होता है? तो कहाँ पर होता है लाल रक्त कणिकाओं का निर्माण मानव शरीर में? इसका सही उत्तर दोस्तों option number D right answer, अस्थि मज्जा में होता है लाल रक्त कणिकाओं का निर्माण। कहाँ पर होता है? अस्थि मज्जा में। नवी सदी में भारत आए अरब यात्री सुलेमान ने किस साम्राज्य को रुहमा कहकर संबोधित किया था? इसका सही उत्तर है option number A right answer, पालों को। किस साम्राज्य को? पाल साम्राज्य को किया था। अप्रत्यक्ष कर से संबंधित नहीं है, बतलाएंगे कौन नहीं है इनमें से अप्रत्यक्ष कर से संबंधित। इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वांचू समिति संबंधित नहीं है अप्रत्यक्ष कर से। Option number B right answer. Madurai का मीनाक्षी मंदिर का निर्माण कराया था, कमेंट बॉक्स में बताएं फटाफट, मीनाक्षी मंदिर का निर्माण किसने कराया? इसका सही उत्तर को दोस्तों मदुरै के नायकों ने कराया था मीनाक्षी मंदिर का निर्माण। उपराष्ट्रपति को उसके कार्यकाल की समाप्ति के पूर्व पद से हटाने का अधिकार इनमें से किसको होता है? कौन हटा सकता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों option number C right answer, संसद। किसके पास होता है यह अधिकार? संसद के पास। तजीब उल एखलाक के रचनाकार कौन है? बताएंगे तजीब उल एखलाक के रचनाकार कौन है? इसका राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन सी सैयद अहमद का। कौन है? सैयद अहमद खां। तजीब उल एखलाक। एक माइक्रोन बराबर है, बतलाएंगे दोस्तों एक माइक्रोन किसके बराबर होता है? एक माइक्रोन। इसका सही उत्तर दोस्तों option C one by one thousand millimetre. Option C is right answer, one by one thousand. M C Setalvad, V N Rao तथा अलादी कृष्ण स्वामी अय्यर प्रख्यात सदस्य हैं, बतलाएंगे। इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों मद्रास लेबर यूनियन के प्रख्यात सदस्य हैं तीनों। किसके हैं? मद्रास लेबर यूनियन।
राज्य मंत्रिपरिषद रूपी जहाज़ के निर्देशक चक्र का चालक होता है, बतलाएंगे कौन होता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन बी मुख्यमंत्री। राज्य मंत्रिपरिषद रूपी जहाज़ के निर्देशन का मुख्य चालक कौन होता है? मुख्यमंत्री। सौर मंडल में सबसे बड़ा ग्रह इनमें से कौन सा? बतलाएंगे दोस्तों सौर मंडल में सबसे बड़ा ग्रह इनमें से कौन सा है? इसका सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन सी बृहस्पति, जो कि सौर मंडल का सबसे बड़ा ग्रह माना जाता है। पृथ्वी के गर्भ में दूसरा सबसे ज्यादा पाया जाने वाला धातु इनमें से कौन सा है? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों लोह। और पहला कौन सा है आप कमेंट बॉक्स में आंसर करके मुझे बताइए। पहला धातु, दूसरा तो लोहा है। राज्य सरकार का संवैधानिक प्रमुख होता है। राज्य सरकार का संवैधानिक प्रमुख कौन होता है? इसका राइट आंसर होगा दोस्तों option number D right answer, राज्यपाल। कौन होता है? राज्यपाल, संवैधानिक प्रमुख। हेली धूमकेतु का आवर्तकाल होता है। हेली धूमकेतु का आवर्तकाल बतलाना है, फटाफट बताएँ। इसका सही उत्तर होगा दोस्तों ऑप्शन बी चौहत्तर वर्ष। हेली धूमकेतु का आवर्तकाल कितना है? चौहत्तर वर्ष। हर चौहत्तर साल बाद ये दिखाई देता है आकाश में। भूपृष्ठ के तीन चौथाई भाग में इनमें से क्या है बतलाएँगे? तीन चौथाई भाग पर क्या है? इसका सही उत्तर होगा दोस्तों option number B right answer जल। तीन चौथाई भाग पर क्या पाया जाता है? भूपृष्ठ पर जल पाया जाता है, 75%। उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश पद पर नियुक्त होने वाली प्रथम महिला इनमें से कौन थी? प्रथम महिला बताना है। इसका राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन बी लीला सेठ, जो कि उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश पद पर नियुक्त होने वाली पहली महिला थी। बुद्ध की खड़ी प्रतिमा निम्न में से किस काल में बनाई गई थी? तो किस काल में बनाई गई थी बुद्ध की खड़ी प्रतिमा? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन बी कुषाण काल में बनाई गई थी बुद्ध की खड़ी प्रतिमा, कुषाण काल। इस्पात के गोले में पदार्थ की मात्रा उसका क्या होती है? बतलाएँगे दोस्तों क्या होती है? इसका सही उत्तर होगा दोस्तों ऑप्शन बी द्रव्यमान कहलाता है। क्या कहते हैं उसे हम? द्रव्यमान कहते हैं।
भारत का सबसे बड़ा बंदरगाह इनमें से कौन सा है? सबसे बड़ा बंदरगाह पूछा गया भारत का। राइट आंसर है दोस्तों मुंबई, जो कि भारत का सबसे बड़ा बंदरगाह। Option number B is right answer. सौरमंडल का सबसे छोटा उपग्रह इनमें से कौन है? बतलाएंगे कौन है सबसे छोटा उपग्रह, कमेंट बॉक्स में बतलाइए। इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों डिमोस। यहाँ पर पूछा गया था उपग्रह, तो जो डिमोस उपग्रह है वह सौरमंडल का सबसे छोटा उपग्रह है। समानता का अधिकार भारतीयों के लिए सुनिश्चित करता है। क्या सुनिश्चित करता है समानता का अधिकार? देखिए तो ये धार्मिक समानता, आर्थिक समानता और सामाजिक समानता तीनों को सुनिश्चित करता है। मतलब option number D is right answer, उपयुक्त सभी। जीवाणुओं को पौधे माना गया है क्योंकि, क्यों माना गया है जीवाणुओं को पौधे? बतलाएंगे क्या होगा इसका आंसर। इसका राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन बी, इनमें कठोर कोशिका भित्ति होती है, इसलिए इनको माना गया है कठोर कोशिका भित्ति। दसवीं पंचवर्षीय योजना की अवधि क्या थी? बतलाएंगे दसवीं पंचवर्षीय योजना की अवधि। इसका राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन सी 2002 से 2007 तक थी दसवीं पंचवर्षीय योजना की अवधि। सर्वोच्च न्यायालय किस संस्थान का निरीक्षण कर सकता है? बताएंगे दोस्तों किस संस्था का निरीक्षण कर सकता है? इसका राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन सी अधीनस्थ न्यायालय। जितने भी उसके अधीनस्थ न्यायालय होते हैं उनका निरीक्षण वो कर सकता है सर्वोच्च न्यायालय। किसके मौजूदगी के कारण शरीर के भीतर रक्त जमता नहीं है? तो किसकी मौजूदगी के कारण ऐसा होता है? हेपेरिन के कारण ऐसा होता है कि हमारे शरीर के भीतर रक्त जमता नहीं है, हेपेरिन। निम्न में मिश्रण है, बताना है आपको इनमें से कौन सा मिश्रण की श्रेणी में आता है। इसका राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन बी इस्पात। इस्पात एक मिश्रण की श्रेणी में आता है। मेगस्थनीज की पुस्तक का नाम क्या है? बतलाएंगे दोस्तों मेगस्थनीज की पुस्तक का नाम बताना है आपको। इसका सही उत्तर होगा दोस्तों ऑप्शन डी इंडिका। मेगस्थनीज की पुस्तक का नाम क्या है? इंडिका। रडार के आविष्कारक इनमें से कौन थे? रडार के आविष्कारक।
इसका राइट आंसर होगा दोस्तों टेलर एवं यंग, जो कि रडार के आविष्कारक थे। कौन थे? टेलर एवं यंग। क्षेत्रीय परिषदों के गठन के संबंध में किस वर्ष प्रावधान किया गया था? तो किस वर्ष प्रावधान किया गया था? इसका राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन सी 1956, 1956 में किया गया था प्रावधान। भारत के प्रधानमंत्री तो क्या होता है? नियुक्त होते हैं, निर्वाचित होते हैं या फिर मनोनीत होते हैं? इसका सही उत्तर दोस्तों option number A is right answer, नियुक्त होते हैं। भारत के प्रधानमंत्री क्या होते हैं? नियुक्त होते हैं। बरसात के दिन जल पर छोटी तेलीय परतों में चमकीले रंग दिखाई देते हैं, यह किसके कारण होता है? बताएंगे क्या वैज्ञानिक कारण होता है इसका? इसका सही उत्तर होगा दोस्तों option number B right answer, परिक्षेपण। आपने देखा होगा बरसाती पानी के ऊपर हल्की सी चमकदार परत। चालुक्य विक्रम संवत का प्रचलन किसने किया? चालुक्य विक्रम संवत का प्रचलन इनमें से किसने किया? राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों option number C Vikramaditya sixth. किसने किया था? विक्रमादित्य छठवें ने। हाइड्रोजन से भरा रबड़ का गुब्बारा वायु में ऊपर जाकर फट जाता है, तो बताएंगे क्यों फट जाता है? देखिए तो इसका सही उत्तर होगा option number D right answer, वायुदाब घट जाता है। ऊपर जाने पर क्या होता है? उसका वायुदाब घट जाता है, इसलिए वो ब्लास्ट हो जाता है। चक्रवात की आंख एक विशेषता है, बताएंगे दोस्तों चक्रवात की आंख एक विशेषता है तो किसकी होती है दोस्तों? ऑप्शन ए उष्णकटिबंधीय चक्रवात की। किसकी होती है? उष्णकटिबंधीय चक्रवात की। समुद्री खरपतवार निम्नलिखित में से किसका महत्वपूर्ण स्रोत है? बतलाएंगे किसका महत्वपूर्ण स्रोत है? इसका सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों option number D right answer iodine का। समुद्री खरपतवार आयोडीन का एक महत्वपूर्ण स्रोत होता है। एडम उत्प्रेरक के नाम से जाना जाता है, इनमें से कौन सा पदार्थ एडम उत्प्रेरक के नाम से भी जाना जाता है? इसका राइट आंसर है दोस्तों प्लेटिनम। एडम उत्प्रेरक के नाम से कौन जाना जाता है? प्लेटिनम जाना जाता है, प्लेटिनम पदार्थ।
नाइक्रोम के तार हीटिंग एलिमेंट के रूप में प्रयुक्त किए जाते हैं, तो क्यों किए जाते हैं? तो इसका सही तो जाएगा दोस्तों ऑप्शन डी, बी और सी दोनों। इसका विशिष्ट प्रतिरोध उच्च होता है, लाल तप्त होने पर ऑक्साइड नहीं बनता। निम्नलिखित में से किस महाद्वीप को अंध महाद्वीप के उपनाम से जाना जाता है? तो किस महाद्वीप को जाना जाता है अंध महाद्वीप के उपनाम से? इसका सही उत्तर होगा दोस्तों ऑप्शन सी, अफ्रीका महाद्वीप को जाना जाता है अंध महाद्वीप के नाम से। अविश्वास प्रस्ताव किस सदन में लाया जाता है? अविश्वास प्रस्ताव इनमें से किस सदन में लाया जाता है? इसका राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन ए, लोकसभा। अविश्वास प्रस्ताव किस सदन में लाया जाता है? लोकसभा सदन में। तो दोस्तों आज का हमारा ये वीडियो कंप्लीट हो गया है। रेलवे का जो हम पाँच हज़ार क्वेश्चंस कंप्लीट कर रहे हैं उसके अंतर्गत आज का हमारा ये वीडियो कंप्लीट हो गया है। अब आपको कमेंट बॉक्स में आपको ये बताना है कि आपको पचास में से इस वीडियो में कितने मार्क्स आए। साथ साथ आप कमेंट बॉक्स में ये भी जरूर बताएं कि आप रेलवे की किस एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं। अगर ntpc की कर रहे हैं तो ntpc लिखिए, ग्रुप d की कर रहे हैं तो ग्रुप d लिखिए, या फिर alp, rpf या फिर आप जूनियर इंजीनियर, जिस भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए, जिससे कि हम नेक्स्ट वीडियो इस तरह के बनाएं जिसमें इन एग्जाम्स के क्वेश्चंस ज़्यादा से ज़्यादा कवर कर पाएँ। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और अपने दोस्तों के साथ फेसबुक, व्हाट्सएप पर ज़रूर शेयर करें और वीडियो को प्लीज़ एक लाइक जरूर करें। वीडियो देखने के बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।